पुष्पा ने जुगल को बचाने के लिए जिस वकील से बात की थी, वो waqil Pushpa Ke Ghar Par आती है केस से जुड़े और इन्फॉर्मेशन जानने के लिए।
वकील
वकील कहती है कि राशि का कहना है कि उसने अपनी आँखों से देखा कि जुगल ने दिलीप को आग में धक्का दिया है। वकील ने चौल वालों से भी बात की जुगल के बारे में, लेकिन वकील को कोई ऐसा नहीं मिला जो कहे कि जुगल दिलीप को मार सकता है। वकील पुष्पा से पूछती है कि जिस दिन आग लगी थी आपने किसी ऐसे इंसान को देखा था जो अनजान हो आपके लिए?
जे
इसके बाद पुष्पा बोलती है, नहीं, मुझे ऐसा कोई नजर नहीं आया क्योंकि मेरा ध्यान गेट पर था कि जुगल और दिलीप कब बाहर आएंगे।
अब
वकील के पास एक ही ऑप्शन बच जाता है कि वो बस मिल जाए जिसने आग लगाई थी। वकील का भी यही कहना है कि जिसने भी आग लगाई होगी उसका दिलीप से कोई ना कोई पंगा जरूर होगा। अब सभी लोग उस आग लगाने वाले को ढूंढने में लग गए हैं, आसपास ही है वो आग लगाने वाला। किसी को संतोष पर शक हो ना हो, लेकिन पुष्पा को संतोष पर जरूर शक होगा। संतोष अपने आदमी से बात कर रहा था कि तभी खिड़की से कोई कागज के साथ पत्थर फेंकता है जिसमें लिखा था अब तेरी बारी है। ये पढ़ते ही संतोष के होश उड़ जाते हैं। वो समझ जाता है कि दिलीप जिंदा है और उसे अब छोड़ेगा नहीं।
संतोष।
संतोष ने जुगल की पहली बेल रिजेक्ट करवा दिया और कोर्ट की अगली सुनवाई में भी संतोष पहुंच गया। संतोष को देखने के बाद चिराग अश्विन से बोलता है कि कहीं ये संतोष फिर से जुगल की बेल कैंसिल ना करवा दे। पुष्पा और बाकी के लोगों को पूरा यकीन है कि वकील देवी सिंह शेखावत जुगल को बचा लेगी। संतोष को पत्थर के साथ जो मैसेज मिला था उससे ये कंफर्म हो चुका है कि दिलीप मरा नहीं है बल्कि दिलीप जिंदा है।